Hey guys, welcome back to civil quick bite. तो ये है अपना MP HISTORY का लेक्चर नंबर एट और आज हम शुरू कर रहे हैं Malav_tribe या मालवा, आ, मालवा जो कि 200 टू 300 एडी के बीच में था। ठीक है, तो देखते जाइए बस। ठीक है, इसमें पॉइंट बाय पॉइंट देखेंगे। पहला पॉइंट है, initially settled in Punjab, this tribe was firstly highlighted when they attacked the Alexander the Great while he was on his return journey to Macedonia. तो ये बता रहे हैं ये वाली जो ट्राइब थी सबसे ज़्यादा हाईलाइट कब हुई थी, ये सबसे पहले तो ये बताइए ये सेटल कहाँ थे, पंजाब में सेटल थे ये लोग। ठीक है, अब ये वाली ट्राइब सबसे ज़्यादा हाईलाइट कब हुई थी, ये तब हुई थी जब इन्होंने अलेक्जेंडर द ग्रेट पर अटैक कर दिया था। ठीक है, कब किया था, 326 बीसी में। While he was on his return journey to Macedonia, जब अलेक्जेंडर द ग्रेट मैसेडोनिया की तरफ जा रहा था, वापस जा रहा था भारत जीत के, तब इन्होंने उस पर अटैक कर दिया, इसलिए ये वाली ट्राइब सबसे ज़्यादा फेमस हुई। Next point, the Alexander was injured so seriously to died within a month. और इन्होंने अटैक तो किया ही किया, पर इतना ज़्यादा अटैक कर दिया, मतलब इतना सीरियस इंजर्ड किया था अलेक्जेंडर को कि वो एक महीने के अंदर अंदर उसकी मृत्यु हो गई। Next point, it is an assumed historical fact that the Malav_tribe migrated from Punjab and settled in Malwa during 200 to 300 AD. तो ये बताया जा रहा है कि ये एक माना हुआ हिस्टोरिकल फैक्ट था कि Malav_tribe ने माइग्रेट किया था कहाँ से, पंजाब से, और कहाँ सेटल हो गए थे, मालवा में। किस टाइम पर, 200 टू 300 एडी के टाइम पर। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। They founded their rule over the region and this region later on start calling as Malwa. तो ठीक है, उन लोगों ने इस रीजन को ढूंढ लिया था और यहाँ पर अपना, आ, आ, अपना क्या करने लगे थे, यहाँ पर अपना रूल करने लगे थे ये लोग, मतलब शासन करने लगे थे, और इसलिए इस एरिया को हमने फिर क्या बोला बाद में, इसको हमने बोला मालवा। ठीक, next point, coin recovered from the region depict the fact about their republic, uh, type of governance. तो इस जगह से जो हमें कॉइन देखने को मिले ना, वो ये फैक्ट बताता है कि यहाँ पर एक रिपब्लिक टाइप की गवर्नेंस थी। Next point, Panini mention the Ayodh, Ayodhjeevi another name of Malwa tribe. तो जो पाणिनि थे, जो महान पाणिनि थे, उन्होंने अयोधजीवी एक और नाम दिया था इस Malav_tribe का। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी ट्राइब को, अ, अयोधजीवी कहते हैं, तो और कोई नहीं है, Malav_tribe है जिसको हम अयोधजीवी कहते हैं। ठीक है, तो ये Malav_tribe का ही अदर नेम है अयोधजीवी, जिसका नाम किसने दिया था, पाणिनि जी ने दिया था। अब आते हैं अपन कुछ और लोकल डायनेस्टीज पर। ठीक है, तो देखते चलते हैं सम लोकल डायनेस्टीज। पहली है जिसमें नाग डायनेस्टी, तो नाग डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट है Varishnath founded the Nag dynasty in Vidisha. तो पहली बात तो ये कि नाग डायनेस्टी कहाँ पर फाउंड हुई थी, तो विदिशा में फाउंड हुई थी। किसने फाउंड की थी, तो किसने की थी, वरिशनाथ ने की थी। तो दोनों बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। Next point, initially Nag had been ruling over Mathura. शुरुआत में नाग कहाँ पर रूल करते थे, ruling over Mathura, that is UP में जो है। Next point, ruler Bhimnag shifted his capital to Padmavati और पवैया। अब ये पद्मावती और पवैया क्या है, इसको ग्वालियर का पुराना नाम है। ग्वालियर जो एट प्रेजेंट का, आ, जो सिटी है MP की, उसका पुराना नाम है। तो कौन थे, रूलर भीमनाग थे। उन्होंने अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर लिया था, कहाँ से, वही मथुरा से कहाँ पर शिफ्ट कर लिया था, पद्मावती या पवैया में। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the, the Ganpat, the Ganpat नाग होगा ये, ठीक है, ये गणपत, गणपति नाग, तो आप समझ गए होंगे। The Ganpati Nag of the dynasty fought against Samudragupta. Samudragupta के अगेंस्ट किसने फाइट करी थी, गणपति नाग ने। And lost his empire to him, और अपना एम्पायर उनसे बचा लिया था। Next, Chandragupta Vikramaditya in process of reestablish, reestablishing, ये रीस्टैब्लिशिंग होगा, reestablishing the relation married to Kuber Nag. अब कुबेर नाग कौन है अभी बताते हैं। Married to Kuber Nag, a daughter of Nagvanshi ruler of Mathura. तो आप समझ गए होंगे, जो नागवंशी रूलर थे ना मथुरा के, उनकी बेटी थी, उससे किसने शादी करी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने। क्यों करी, क्योंकि वो अपना राज्य वापस लेना चाहते थे या उसको फिर से इस्टाब्लिश करना चाहते थे, रीस्टैब्लिश, ठीक है। क्योंकि ऊपर जैसे बताया कि गणपति नाग से इनकी लड़ाई हुई थी समुद्रगुप्त की, तो उन्होंने अपना पूरा एम्पायर ले लिया था उनसे। उसके बाद में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने कोशिश की होगी कि फिर से रीस्टैब्लिश कर लें, तो उन्होंने इनकी बेटी से, नाग डायनेस्टी की एक लड़की थी जिसका नाम था कुबेर नाग, कुबेर नाग से उन्होंने शादी कर ली और अपना एम्पायर वापस इस्टाब्लिश कर लिया। नेक्स्ट डायनेस्टी देखते हैं। नेक्स्ट डायनेस्टी है बोधि डायनेस्टी। तो देखते हैं बोधि डायनेस्टी क्या है। तो देखिए Bodhi dynasty, first point, ruling over Tripuri. ये वाली डायनेस्टी कहाँ रूल कर रही थी, त्रिपुरी में। त्रिपुरी क्या है, तेवर नियर जबलपुर। तो त्रिपुरी क्या है, एक जगह है तेवर नियर जबलपुर। तो किस जगह, ऐसे पूछ सकते हैं कि बोधि डायनेस्टी कहाँ पर राज कर रही थी, तो आपको बताना है त्रिपुरी में। Next point, there are four ruler of body, ठीक है, ये बॉडी नहीं होगा, बोधि होगा आई थिंक सो। नहीं नहीं, ये वाली बात सही है। देखो पहले पढ़ते हैं पूरी line. There are four ruler of Bodhi ही है। There are four ruler of Bodhi वंश, namely Shri Bodhi, Vasubodhi, Chandrabodhi and Shivabodhi, based on coins collected carrying their names. ठीक है, तो ये इस वाले पॉइंट पे बता रहे हैं कि चार रूलर थे बोधि वंश के, ये बोधि होगा, ठीक है, आप इसको करेक्ट कर लेना, B O D H I होगा ये, ठीक है, ये एच होगा और आई होगा। तो there are four ruler of Bodhi वंश। इस वाले पॉइंट में बताया कि बोधि वंश के चार रूलर थे, कौन कौन से वो थे अपने, एक तो श्री बोधि हो गए, फिर हो गए वासु बोधि, एक हो गए चंद्र बोधि और एक हो गया Shiv Bodhi. Based on coins collected carrying their name. अब ये बात हमें कहाँ से पता पड़ी, जो हमने कॉइन को कलेक्ट किया था ना, ऐसे कॉइन हमने कलेक्ट करे जिनमें इनके नाम थे, तो इसलिए हमें पता पड़ गया कि बोधि वंश के ये चार रूलर रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। नेक्स्ट अपनी डायनेस्टी है मग डायनेस्टी। जैसे कि मैंने बताया ये कुछ लोकल डायनेस्टीज थी, तो इसलिए सारे पढ़ना जरूरी है। अब मग डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं। ये कहाँ पर थी? बघेलखंड में, टू हंड्रेड एडी, एडी का टाइम दिया हुआ है। पॉइंट बाय पॉइंट देखते हैं। पहला point, the coins recovered from Baghelkhand depicted the fact that some Magadhvanshi ruler ruled over region. In particular कहाँ कहाँ थे? भीमसेन, ठीक है, भद्रमग, भद्रमग एंड शिवमग। तो ये बताया गया है कि जो कॉइन रिकवर्ड हुए थे ना बघेलखंड से, जो कॉइन बघेलखंड से रिकवर्ड हुए थे, वो डिपिक्ट करता है इस फैक्ट को कि कुछ मगध, ये मगध नहीं होगा, मग होगा, मगवंशी, कुछ मग एम ए जी एच होगा, ठीक है, कुछ मगवंशी रूलर्स रूल्ड कर रहे थे इस रीजन में। और वो बेसिकली कौन-कौन थे? ऐसे भीमसेना हो गए अपने, ठीक है, भद्रमग हो गए, एक शिवमग हो गए, ऐसे, ठीक। नेक्स्ट, ये कॉइन से ही हमें पता पड़ा इस डायनेस्टी के बारे में। Next point, Magh dynasty successfully fought against Kushan and saved the state. तो जो मग डायनेस्टी थी इन्होंने किसके अगेंस्ट लड़ाई करी थी? कुषाण के अगेंस्ट, और अपना स्टेट को इन्होंने बचा लिया था, ये बताया गया है। अगला पॉइंट है first known Magh rule, first known Magh ruler is Vasishthiputra. तो पहले नोन मतलब जिनके बारे में हमें पता पड़ा, जिन मग रूलर के बारे में पता पड़ा वो कौन थे? वशिष्ठपुत्र, वशिष्ठपुत्र भीमसेन, वशिष्ठपुत्र भीमसेन के बारे में हमें पता पड़ा। इट्स सन कोत्सी पुत्र पोत्सरी, ठीक है, तो उनका जो, उनका जो बेटा था जिसका नाम क्या है? कोत्सी पुत्र पोत्श्री, पूरा ही नाम है ये, कोत्सी पुत्र Potsri was ruling from his capital, और कैपिटल का नाम क्या है? बंदोघर, बंदोघर, ठीक है। तो आगे ये बात भी बता दी कि जो मग रूलर थे वशिष्ठ पुत्र भीमसेन, उनके जो बेटे थे जिनका नाम था कोत्सी पुत्र पोत्श्री, वो कहाँ पर रूल कर रहे थे? वो रूल कर रहे थे इस कैपिटल से, इस कैपिटल से, और उनकी कैपिटल का नाम क्या था? बंधोगढ़, ठीक है। तो बस आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछ लें कि मग रूलर जो थे कोत्सी पुत्र पोत्श्री, ये कहाँ से रूल कर रहे थे, तो आपको याद रखना है कहाँ से? बंधोगढ़ से। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, तो अपनी अगली डायनेस्टी आ रही है गुप्ता डायनेस्टी, और ये काफ़ी लंबी चलने वाली है गुप्ता डायनेस्टी, तो आज हम समुद्रगुप्त तक ही रखेंगे, उसके बाद हम आगे देखेंगे। तो चलिए अभी पढ़ते हैं। तो गुप्ता डायनेस्टी, Gupta dynasty basically in MP में हम बात कर रहे हैं तो MP के बारे में बताएंगे। First point, Gupta emerged as the supreme power in India during fourth century. ये बात तो सबको पता है, हमें इंडियन हिस्ट्री से ही पता पड़ी है कि गुप्ता काफ़ी पावर, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखिए, Gupta ruler who had connection with the MP was Samudragupta, Bhanugupta, Chandragupta and Skandagupta. तो जो जो गुप्ता रूलर थे जिनका MP से कनेक्शन था वो बेसिकली कौन कौन थे? एक तो समुद्रगुप्त हो गए, एक भानुगुप्त हो गए, एक चंद्रगुप्त टू हो गए, एक स्कंदगुप्त हो गए। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं समुद्रगुप्त की। तो आज हम सिर्फ समुद्रगुप्त की बात कर रहे हैं, आगे हम बाकी के रूलर देखेंगे गुप्ता डायनेस्टी में। Samudragupta, first point, three important fact associated with Samudragupta affected the ancient MP as following. तो इनके तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जो MP की पूरी हिस्ट्री को अफेक्ट किया है इन्होंने, ठीक है। मतलब एंशिएंट MP को किस तरह से इनके तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो हम देख लेते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट देखिए, ईरान इंस्क्रिप्शन। तो ईरान इंस्क्रिप्शन क्या बोलता है? ईरान that is अपना एट प्रेजेंट का Sagar. According to Eran inscription this city was known as Swaghog Nagar. तो ईरान इंस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग इस सिटी को उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला स्वागहोग नगर। फॉर समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के लिए क्या है ये? स्वागहोग नगर है। इसका मतलब क्या हुआ? कंज्यूमेबल बाय समुद्रगुप्त, मतलब ये सिर्फ समुद्रगुप्त के लिए ही है। कंज्यूम तो मतलब होता है ना कंज्यूम कर लेना, तो कंज्यूमेबल बाय समुद्रगुप्त ओनली, इसलिए इसका नाम दिया उन्होंने क्या? स्वागहोग नगर। तो आपसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन में कि स्वागहोग नगर से और क्या मतलब है, तो उससे मतलब है कंज्यूमेबल बाय ओनली समुद्रगुप्त, ऐसा बताया गया कहाँ? ईरान इंस्क्रिप्शन में। Next question, sorry next point है प्रयाग प्रेस। तो प्रयाग प्रेस क्या है? एट प्रेजेंट का प्रयाग यूपी है, ठीक है। इसके बारे में सुनो। According to Prayag, according to Prayag inscriptions, Prayag inscriptions के अकॉर्डिंग कंपोज्ड बाय हरिसेन। तो ये बात किसने कंपोज की थी? हरिसेन ने कंपोज की थी, ठीक है। According to Prayag inscription composed by Harisena, Samudragupta on his expedition towards south passed through the dense forest of MP and thereby conquered some ruler ruling inside the forest. तो इसके अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि, आ, प्रयाग इंस्क्रिप्शन में ये बताया गया है कि जो समुद्रगुप्त थे वो क्या गए थे? एक्सपेडिशन पे गए थे साउथ, साउथ में, साउथ की साइड में, मतलब एक साउथ मतलब दक्षिण साइड में ये एक्सपेडिशन के लिए गए, ठीक है। Pass through the dense forest of MP, और ये कहाँ से निकले? MP के डेंस फॉरेस्ट से निकले। वहाँ पर इन्होंने बहुत सारी डायनेस्टी को जो कि जंगलों में राज कर रही थी उनको कंकायर्ड कर दिया, उनको हरा दिया, सम रूलर्स को रूलिंग इनसाइड द फॉरेस्ट, यही बात बताई है।
नेक्स्ट देखिए, this, this price also depict that, अब यही जो ऊपर प्राग है, अ, जो प्रयाग, प्रयाग वाली प्राइस है, ये और भी चीज़ क्या बताती है, depict that all the nine states defeated by Samudragupta. तो यही इंस्क्रिप्शन में ये पता पड़ा हमको कि जितने भी नौ राज्य थे, नाइन स्टेट थे, वो किसके द्वारा डिफीटेड किए गए, समुद्रगुप्त द्वारा, इन आर्यवर्त। अब आर्यवर्त क्या रहता है, एक टर्म दिया गया आर्यवर्त में, तो आर्यवर्त नॉर्थ इंडिया टेरिटरी को बोलते हैं हम आर्यवर्त। इंक्लूडेड, अब कौन कौन, कौन कौन इंक्लूडेड थे उसमें जो नाइन स्टेट थे, तो वो सुनिए। एक था नागवंशी गणपति, जो गणपति नाग ऊपर हमने पढ़े ना, वही नागवंशी के थे। और नागसेना ऑफ पवैया, तो नागसेना पवैया मतलब वही ग्वालियर का, एट प्रेजेंट ग्वालियर, ठीक है, ये दो बता दिए। नेक्स्ट देखिए, तो अभी यही बता, इंक्लूडिंग बताया है, नौ तो उन्होंने से नाइन स्टेट तो थे, उनको इन्होंने जीत लिया था, उनमें से दो बताए हैं जो बड़े-बड़े थे, एक नागसेन गणपति नाग था और एक नागसेन ऑफ पवैया थे, इन दोनों को भी इन्होंने जीत लिया था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है द अभेर। अब अभेर क्या है, ये विदिशा का पुराना नाम है अभेर। अभेर और क्या है, Sankanik, Sankanik that is Jhansi, at present का यूपी में झांसी है, तो संकानिक, अभेर कॉमा संकानिक एंड करपारिक, और खरपारिक क्या है, ये दमोह है एट प्रेजेंट का। Kharparik were local ruling tribe of MP. तो ये सब क्या थी, लोकल रूलिंग ट्राइब थी MP के उस टाइम पर। नेक्स्ट आते हैं अपन थर्ड जो फैक्ट है, मैंने बोला ना तीन फैक्ट है समुद्रगुप्त को लेकर, तीसरा ये फैक्ट बताया गया है रामगुप्त कांच। अब ये क्या है रामगुप्त कांच, इसके बारे में पढ़ते हैं। सम कॉइन्स नेम्ड एज कांच, अब कुछ सिक्कों के नाम दिया कांच, ठीक है, ब्रैकेट में बताया गया समुद्रगुप्ताज अनादर नेम। तो ये कांच कुछ और नहीं है, आप इसको कांच को ग्लास से कंपेयर मत करना, ये समुद्रगुप्त का दूसरा नाम है, एक निकनेम टाइप का ही था। ऑल्सो रिकवर्ड फ्रॉम, अब ये चीज़ हमें कहाँ से मिली, हमें विदिशा से देखने को मिली, ठीक है। तो यहाँ तक बात हो गई आज अपनी गुप्त डायनेस्टी की स्टार्टिंग हुई है, अभी समुद्रगुप्त की बात हुई है। अपना जो अगला लेक्चर आएगा उसमें हम लेकर आएँगे चंद्रगुप्त सेकेंड के बारे में, ठीक है, और बताएँगे हम कुमारगुप्त के बारे में, यही गुप्त डायनेस्टी के जो बाकी के रूलर बच गए, और भानुगुप्त के बारे में, ठीक है। तो अगले लेक्चर में हम इन तीनों के बारे में तो बताएँगे ही, बाकी और भी लोगों के बारे में बताना है, मतलब आगे भी अपन को आगे कंटिन्यू करना है हिस्ट्री को, तो उसमें हम बताएँगे हुन इन MP, MP में हुन्स का क्या, हुन्स डायनेस्टी का क्या-क्या काम रहा वो बताएँगे। और हम बताने वाले हैं कि जो गुप्ता डायनेस्टी थी, जो सबसे पावरफुल डायनेस्टी थी, उसके जो नाइन जेम्स हैं उनके बारे में हम बताएँगे, नाइन जेम्स ऑफ विक्रमादित्य। तो ये भी गुप्ता डायनेस्टी से ही थे, इनके बारे में ही बताएँगे। तो अगला लेक्चर भी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपको और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.